नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ एवं खुश होंगे। हाजिर हूं मैं jim corbett की एक बहुत ही लंबी और बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। दोस्तों ये स्टोरी वैसे तो मैंने पहले भी अपलोड कर रखी है Man-Eating Leopard of Rudraprayag के नाम से। इसको मैंने दो पार्ट्स में अपलोड किया हुआ है, लेकिन ये कहानी बहुत लंबी है, इसलिए मेरे कई सब्सक्राइबर्स ने, खासतौर से सुप्रदीप सेन ने यह कमेंट दिया था कि कहानी बहुत स्केची है, क्योंकि दो तीन घंटे में पूरी कहानी को बता पाना, एक्सप्लेन करना संभव नहीं है। उसके बाद मैंने जो भी कहानियां पहले डाली हुई थी समराइज फॉर्म में, उनको बड़ा करके डाला और आप लोगों का बहुत प्यार मुझे मिला। और साथ साथ में ये भी कहूँगा कि कुछ ऐसे लोग हैं जो जिनको ये पसंद नहीं आया, वो ये कहने लगे कि बार बार आप इन्हीं कहानियों को क्यों डाल रहे हैं। वो यहीं पर नहीं रुके, बल्कि कुछ एब्यूजिव लैंग्वेजेस भी यूज़ करने लगे। तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस प्रकार की लैंग्वेज यूज़ मत कीजिए। अगर आप लोगों ने ऑलरेडी कहानी देख रखी है या आप लोगों ने पढ़ी है तो मत देखिए। मैं इस कहानी को बढ़ा करके या मल्टीपल पार्ट्स में इसलिए अपलोड कर रहा हूं क्योंकि मुझे चाह लगता है कि इन कहानियों को पढ़ते वक्त जो आनंद मुझे आया, जो अनुभूति मुझे हुई, वो आप लोगों को भी हो। क्योंकि ये जो Jungle Lores होते हैं या hunting stories होती हैं, ये सिर्फ गोली चला के टाइगर को मारने तक सीमित नहीं होती है। इसमें शुरू से लेके अंत तक बीच में कई कहानियां आती हैं, कई उतार चढ़ाव आते हैं और बहुत ऐसी ऐसी कहानियां आती हैं जो हमें आम जीवन में देखने को नहीं मिलती। और चूंकि समय तब से अब तक काफी बदल गया है, तो शायद हमारे जीवन में हम प्रैक्टिकली इन चीज़ों को कहीं देख नहीं पाएंगे। इसलिए हम सिर्फ कल्पना कर सकते हैं कि उस जमाने में ऐसा होता होगा या ये कहानी जो बात उन्होंने बताई है वो ऐसे घटित हुई होगी। Man-Eating Leopard of Rudraprayag एक बहुत लंबी कहानी है। कॉर्बेट ने इस पर एक पूरी की पूरी किताब लिखी हुई है। अभी कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को Tsavo Man-Eater की कहानी सुनाई, वो पांच पार्ट्स में कवर हो पाई। पांच छोटे छोटे पार्ट्स मैंने उसके बनाए। मैं चाहता हूं कि Rudraprayag Man-Eater की जो भी कहानी है उसके अंदर जितनी भी घटनाएं हुई, जैसे वो शुरू से एंड तक प्रोग्रेस हुई, उन सभी चीज़ों को मैं अपनी अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाऊं और आप लोग हर एक पार्ट का, हर एक कहानी का, हर एक घटना का संपूर्ण आनंद लें। तो दोस्तों, मैं शुरू कर रहा हूं Man-Eating Leopard Rudraprayag की कहानी। दोस्तों, रुद्रप्रयाग उत्तराखंड के गढ़वाल में है और प्रयाग का अर्थ आप सभी लोग जानते हैं, प्रयाग का मतलब होता है संगम। और गढ़वाल में बहुत सारे धार्मिक स्थल हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं, गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ और पांच प्रयाग हैं वहां पर, जिनमें विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्रप्रयाग और देव प्रयाग है। सबसे पहला प्रयाग है विष्णु प्रयाग, जहां पर विष्णु गंगा और धौली गंगा दोनों मिलते हैं और दोनों मिलने के बाद वहां से अलकनंदा बन जाती है। वो अलकनंदा नदी आगे बढ़ती है और कुछ आगे जाने पर उसमें दूसरी नदी मिलती है जिसका नाम है नंदाकिनी। नंदाकिनी मिलने के बाद अलकनंदा और आगे बढ़ती है और आगे जाके उसमें एक और नदी मिलती है जिसका नाम है पिंडर, और यह संगम बनता है कर्णप्रयाग पर। अलकनंदा और बड़ी हो जाती है और आगे बढ़ती है और उसमें रुद्रप्रयाग पर मंदाकिनी मिलती है। फिर वो अलकनंदा और बड़ी हो जाती है और आगे जाके देवप्रयाग में इस पर भागीरथी मिलती है। यहां से यह गंगा के नाम से आगे चलती है, जिसे पूरी दुनिया में गंगा के नाम से जाना जाता है और हिंदुओं में जिसे गंगा माई कहा जाता है। तो दोस्तों, उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ छब्बीस के बीच में एक maneater लेपर्ड एक्टिव हुआ। अब उसको maneater ऑफ रुद्रप्रयाग कहा गया। इसका मतलब यह नहीं कि वो सिर्फ रुद्रप्रयाग में ही एक्टिव था, यह नाम सिर्फ उसको आइडेंटिफिकेशन के लिए दिया गया। उसका जो टेरर था, उसका जो आतंक था, गढ़वाल में करीब पाँच सौ स्क्वायर मील की एरिया में फैला हुआ था। गढ़वाल के पचास हजार लोग उस जमाने में, आज से करीब सौ साल पहले, पचास हजार लोग इससे पीड़ित थे जो वहां के रहने वाले लोग थे। उसके अलावा जो एनुअली उन दिनों साठ हजार से लेके सत्तर अस्सी हजार तक लोग बद्रीनाथ केदारनाथ जाते थे, वो भी इस लेपर्ड के आतंक से पीड़ित थे।
इस लेपर्ड को पूरी दुनिया में बहुत फेम मिला। उसका मुख्य कारण था कि यह जिस जगह पर था, जहां पर यह ऑपरेट कर रहा था, वो तीर्थयात्रियों की जगह थी, तीर्थयात्रियों का रास्ता था, जिनके माध्यम से इसकी खबर पूरी दुनिया में फैली हुई थी। हालांकि कुमाऊं में इससे भी खतरनाक एक लेपर्ड था, पनार लेपर्ड, जिसके बारे में मैं वीडियो बना के अपलोड कर चुका हूं। उसको इतना ज्यादा नहीं जाना जाता था, इसे जाना जाता था। मुख्य वजह यही थी कि यहाँ साल में हजारों तीर्थयात्रियों का आना जाना लगा रहता था। दोस्तों, उस इलाके में कोई भी कर्फ्यू इतनी सख्ती से इम्प्लीमेंट नहीं होता था जैसा कर्फ्यू इस लेपर्ड ने वहां लगाया हुआ था। दिन में जब उजाला होता था तो लोग सामान्य ढंग से अपना काम करते थे। जिन लोगों को बिजनेस करने जाना होता था वो अपनी दुकानों में जाते थे, जिनको खेतों में जाना होता था खेतों में जाते थे, जंगलों में जाना होता था वहां जाते थे। और स्कूल में जो बच्चे या टीचर स्कूल जाते थे वो स्कूल जाते थे। लेकिन जब शाम हो जाती थी तो सब लोग एक तरह से उत्तेजित हो जाते थे, यानी कि सब डरे हुए थे, आशंकित थे। इसलिए अंधेरा होने से पहले या जब तक उजाला है तब तक सब लोग अपने घर में पहुंच जाना चाहते थे, ताकि अंधेरा होने से पहले सब अपने अपने घरों में बंद हो जाए। और जब अंधेरा हो जाता था तो चारों तरफ खामोशी छा जाती थी। उससे पहले खूब हल्ला मचा रहता था। शाम होने से पहले माएँ या घर के बुजुर्ग लोग आवाज लगा के सबको फटाफट बुलाते थे, और जो लोग बिजनेस करते थे, दुकानों में होते थे, उनको घर जाने की जल्दी रहती थी, वो फटाफट अपना काम निपटाते थे। स्कूल से लोग या बच्चे फटाफट घर भागते थे। जंगल में कोई अगर मवेशियों को चराने गया हो तो फटाफट मवेशियों को लेके घर की ओर दौड़ता था। लेकिन शाम होते ही वहां बिल्कुल खामोशी छा जाती थी। यह असर था वहां के लोकल लोगों पर। लेकिन वहां के जो वहां पर जो आने वाले यात्री थे उन पर भी कुछ इसी तरह का असर होता था, क्योंकि जब वो वहां पहुंचते थे तो शाम होने से पहले उनको जो दुकानदार थे या आसपास के लोग थे उनको सलाह देते थे कि उन्हें अगले स्टेशन पर या अगली जगह पर, अगले सराय पर जल्दी पहुंच जाना है। अगर वहां जाने का समय नहीं है तो उन्हें वार्निंग दे देते थे कि आगे मत जाओ, यहीं रुक जाओ।
और जो तीर्थयात्री थे वो धर्मशालों में दरवाजे बंद करके बैठे रहते थे और जिन्हें धर्मशाले या बंद कमरे नहीं मिल पाते थे वो बाहर बरामदों में या मकानों के आसपास घेरा बना के बैठे रहते थे। और जो लोग बाहर होते थे उनको हर पल यह आशंका लगी रहती थी कि कब कब तक वो जिंदा हैं, उन्हें पता नहीं था। तो इस प्रकार का एक खौफ, एक आतंक, एक भय उस पूरे इलाके में फैला हुआ था इस मैन ईटिंग लेपर्ड के कारण। अब दोस्तों ये maneater बना कैसे, यह जानना भी आवश्यक है। जो शिकारी हैं, चाहे कॉर्बेट हैं या एंडरसन हैं, उन्होंने जब भी किसी maneater को मारा उसके बारे में अंत में अवश्य लिखा कि जब उन्होंने उसको स्किन किया या उसकी बॉडी का इन्वेस्टिगेशन किया तो उन्हें उसके maneater होने का कारण पता चला। तो कॉर्बेट कहते हैं कि जो लेपर्ड हैं उनके maneater बनने का वो कारण नहीं होता है जो टाइगर्स का होता है। आमतौर पे टाइगर्स जब maneater बनते हैं तो तब बनते हैं जब वो अपने नेचुरल शिकार को मारने में असमर्थ हो जाते हैं। जबकि जो लेपर्ड हैं, अगर उन्हें कहीं पर कोई अधखाई लाश मिल जाए और वो भूखे हैं तो उसे खा लेंगे। कहीं उन्हें कोई मरा हुआ जानवर मिल जाए तो उसे वो खा लेंगे। और इस प्रकार वो अगर उन्हें इस प्रकार का खाना मिलता रहे तो उनकी जिंदगी चलते रहती है। तो दोस्तों उन्नीस सौ अठारह में एक इसी तरह की महामारी फैली थी। पूरा गढ़वाल का इलाका उसकी चपेट में आ गया था और गढ़वाल में रहने वाले जो लोग हैं वो हिंदू हैं और हिंदुओं में मरे हुए व्यक्ति को नदी के किनारे ले जाके उसकी बॉडी को जलाया जाता है। यह नॉर्मल कंडीशन में होता है। लेकिन उस समय जब महामारी फैल गई तो मरने वालों की तादाद बहुत ज्यादा हो गई और लोगों की जो फाइनेंशियल कंडीशन थी वहां बहुत अच्छी नहीं थी। अब मरने वालों की तादाद ज्यादा हुई तो जाहिर है उनके लिए उनका उतना सामान इकट्ठा करना बड़ा मुश्किल का काम था। और इसके अलावा एक समस्या और थी कि गांव घरों में जो लोग रह गए थे उनकी संख्या भी कम थी। तो जब इतनी बड़ी तादाद में लोग मरे तो उनको नदी के किनारे ले जाना भी संभव नहीं था। लिहाजा लोग क्या करते थे कि जब व्यक्ति कोई मर जाते थे उनके मुंह में एक जला हुआ कोयला डालते थे, जलता हुआ कोयला, और उसके बाद उसकी बॉडी को उठा के किसी पहाड़ी पे ले जाके नीचे गिरा देते थे पहाड़ी में। यह एक्सेप्शनल केसेज में है जब महामारी से मरने वालों की संख्या बहुत ज्यादा होगी। तो जब इस तरह से कोई पड़ी हुई लाश व्यक्ति की इस तेंदुए को मिल गई तो उसने उस बॉडी को खा लिया। और शायद यही वजह थी, यही कारण था जब इस लेपर्ड को ह्यूमन फ्लेश का टेस्ट लग गया था, क्योंकि ये लेपर्ड महामारी के अंत में एक maneater के रूप में उभर के आया। उससे पहले इसके बारे में कहीं पता नहीं था, किसी व्यक्ति को इसने मोलेस्ट नहीं किया था। तो वही महामारी का कारण ही इस maneater के बनने का कारण था। इसका पहला शिकार नौ जून उन्नीस सौ अठारह को हुआ था, जिस व्यक्ति को इसने मारा था। और उसके बाद इसने अगले आठ साल तक उस इलाके में आतंक फैलाया, अनगिनत लोगों को मारा। इन आठ सालों में ऑफिशियल रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग इसने एक सौ पच्चीस लोगों को मारा था। हालांकि jim corbett कहते हैं कि यह आंकड़ा सच नहीं है, क्योंकि उनका कहना है कि जब वो फील्ड में थे उस समय भी कई ऐसी घटनाएं हुई थी जिनको ऑफिशियली रिकॉर्ड नहीं किया गया था, यानी कि वो ऑफिशियल रिकॉर्ड में नहीं थे। उसके अलावा जो मेथड अप्लाई किया गया था गवर्नमेंट ने इसके द्वारा मारे गए लोगों का रिकॉर्ड रखने के लिए, उसमें यह था कि एक पटवारी उस गांव को विजिट करता था या उस जगह को विजिट करता था जहां से उसे यह खबर मिलती थी, जहां कोई व्यक्ति को, किसी व्यक्ति पर लेपर्ड हमला कर देता था या किसी को मार देता था, वहां से एक कोई रनर पटवारी को यह खबर देता था, पटवारी वहां जाता था और वहां के लोगों के साथ मिलकर उस व्यक्ति को या मारे हुए व्यक्ति जिसके बारे में खबर आई है उसको ढूंढता था। अगर लाश मिल गई तो उसे रिकॉर्ड कर लेता था, अगर लाश नहीं मिली तो उसे ऑफिशियल रिकॉर्ड में नहीं मानता था। तो इस प्रकार से कई ऐसे व्यक्ति जिनको लेपर्ड ने मोलेस्ट किया और वो तुरंत मरे नहीं या कुछ हॉस्पिटलाइज हुए, या किसी की लाश नहीं मिली, उनको ऑफिशियल रिकॉर्ड में जगह नहीं मिली। लिहाजा यह जो फिगर गवर्नमेंट ने दिया था इसमें पूरी सच्चाई नहीं थी। लेकिन भले ही इसका फिगर कम हो, यह एक ऐसा लेपर्ड था जो आज तक की हिस्ट्री में दुनिया में सबसे चर्चित maneater लेपर्ड रहा है। कॉर्बेट कहते हैं कि इसकी चर्चा दुनिया के लगभग सभी अखबारों में हुई। U S A, Canada, U K, Germany, France और देशों में, बड़े देशों में जिनके अखबार विश्व स्तरीय थे, और उनके लोकल अखबारों में भी इसका जिक्र हुआ, और हिंदुस्तान के डेली, मंथली या वीकली अखबारों में या मैगजीन्स में इसका जिक्र तो था ही था। इस प्रकार ये लेपर्ड भले ही इसके नाम मरे हुए लोगों का फिगर कम हो पनार के maneater के कंपैरिजन में, लेकिन यह maneater दुनिया का सबसे चर्चित था। और उसका कारण था कि यहाँ आने वाले जो बड़ी संख्या में तीर्थयात्री थे उनकी वजह से इसे पूरी दुनिया में फेम मिल गया था। और फेम तो मिला था, और उसकी वजह से लोकल में जो लोग थे उनमें जिस तरह का खौफ व्याप्त था, और जो आने वाले तीर्थयात्री थे यहाँ बद्रीनाथ केदारनाथ जाने वाले, उनमें जिस तरह का खौफ व्याप्त था वो भी बहुत ही डरावना था। और उस खौफ के पीछे, जहां तक लोकल लोगों का सवाल है, उस खौफ के पीछे कई कारण थे। ऐसा नहीं कि सिर्फ उसके बारे में सुन के या उसकी कहानी सुन के लोगों में खौफ व्याप्त हो गया हो, ऐसा नहीं था, बल्कि जो घटनाएं एक्चुअल में वहां पर हुई थी वो घटनाएं लोकल लोगों के खौफ का कारण थी। उदाहरण के लिए कॉर्बेट ने कुछ घटनाओं का जिक्र किया है। उनमें से एक घटना है जिसमें एक लड़का था सोलह सत्रह साल का, अनाथ था वो, तो एक व्यक्ति ने उसे वहां हायर कर लिया था अपने बकरियों की देखभाल के लिए। तो उसका काम था कि दिन में वो जंगल में बकरियां चराता था और शाम को बकरियों को ला के मकान के जो ग्राउंड फ्लोर में जो बकरियों के लिए बना हुआ था कमरा, उसमें बकरियों को डाला जाता था, बंद किया जाता था। और उसी कमरे के एक कोने में, जहां पर एंट्रेंस था उसके अपोजिट कोने में यह लड़का सोता था।
बकरियां उसके आसपास न आ जाए या उसे नींद में कुचल न दे, इसके लिए उसने अपने लिए एक तख्ता लगा के एक सेपरेशन बनाया हुआ था और रात को वो खाना खा के वहां सोता था। उस कमरे में सिर्फ एक ही एंट्रेंस था। उस एंट्रेंस को मकान मालिक बाहर से कुंडा खींच के उसे सांकल में बंद कर देता था और उसमें एक लकड़ी फंसा देता था ताकि सांकल नीचे न गिरे। उसके बाद अपनी सेफ्टी के लिए वो लड़का अंदर से एक पत्थर उस दरवाजे पे लगा देता था, क्योंकि उस इलाके में maneater का आतंक तो था ही। उसके बाद वो बकरियों के बीच से होते हुए उस दूसरे कोने में जाके सो जाता था। यह उसका रोज का रूटीन था। और ये जो मकान था, ये जो उस जमाने में पहाड़ों में मकान बनते थे, एक साथ कई मकान बनते थे, उसे बाखली कहा जाता था। कई दस पंद्रह मकान एक लाइन में बनते थे, वो सब मिले होते थे, एक कॉलोनी टाइप का होता था, सब मिले होते थे, सबका आंगन मिला होता था, मकान की दीवारें मिली होती थी, छत भी मिली होती है और सबका डिजाइन भी एक सा ही होता था। तो ये इसी तरह का मकान था जिसके ग्राउंड फ्लोर में सारी जानवर बसते थे और इसके केस में ये बकरियां थी और उसके फर्स्ट फ्लोर में ये बकरियों का मालिक खुद रहा करता था। तो एक सुबह जब यह मकान मालिक बाहर आया तो उसने देखा उसके नीचे जानवरों का, जहां उसकी बकरियां रहती हैं, वो दरवाजा खुला पड़ा है बिल्कुल। और जब उसने अंदर झांक के देखा तो वहां बकरियां हैं ही नहीं। फिर वो अंदर जाके देखा तो उसका जो लड़का था वो भी वहां नहीं था और जमीन में देखा तो खून गिरा हुआ था। और जब वो और आगे जाके उस ब्लड ट्रेल का पीछा करने लगे तो आगे जाके गांव से कुछ दूर एक वैली थी, उस वैली में गए तो वहां उसकी सारी बकरियां एक साथ उसे मिल गई। और उसी के पास में उसने देखा कि उसका जो जिस व्यक्ति को, जिस लड़के को उन्होंने उसने हायर किया हुआ था, उसके कुछ बॉडी के रिमेन्स पड़े हुए थे। तो जाहिर था उस इलाके में maneater का आतंक पहले से था, तो ये एक खौफनाक घटना और हो गई थी। यानी कि रात को लेपर्ड आया और किसी प्रकार उसने दरवाजे को खोलना शुरू किया, जिसकी वजह से जो लकड़ी सांकल और कुंडे में लगी हुई थी वो गिर गई और जिससे दरवाजा खुल गया और लेपर्ड उस दरवाजे से अंदर गया।
और यह आश्चर्य की बात थी कि वो उस कोने में गया जहां वो लड़का सोया था और वहीं उसे मारा और उसे लेके बाहर चला गया। वहां चालीस बकरियां थी, उसने किसी भी बकरी को छुआ नहीं। यह बहुत आश्चर्य की बात थी। तो जब इस तरह की घटना हो जाए तो जाहिर था लोगों में खौफ किस तरह बढ़ जाता है। और दूसरी घटना थी कि एक व्यक्ति शाम को अपने पड़ोस में गया था हुक्का पीने के लिए, खाना खाने के बाद। तो जिस कमरे में वो बैठे थे वो एल शेप था, जहां पर एक कोने में उसका दरवाजा था। दरवाजे से वो अंदर गया और जिस तरफ वो बैठे थे बीच में आग जली थी और दोनों दीवार पर पीठ लगा के बैठे थे, गप्पे मारे थे, हुक्का पी रहे थे। तो जो व्यक्ति इस घर का मालिक था उसने हुक्का पिया और अपने साथी को दे दिया और कुछ देर बाद उसने देखा कि हुक्का नीचे गिर गया और नीचे जो कोयले रखे थे हुक्के में वो नीचे फैल गए। तब उसने अपने साथी से कहा, भाई जरा ध्यान से, कहीं नीचे जिसमें हम बैठे हैं चटाई में वो जल न जाए। और यह कहकर वो नीचे झुक के जो आग जली हुई थी उसको ठीक करने लगा, लकड़ियां समेटने लगा। तो तब उसका ध्यान उसी समय आग की रोशनी में दरवाजे की तरफ गया। उसने दरवाजे पर देखा कि लेपर्ड उसके साथी को गर्दन से पकड़ के ले जा रहा दरवाजे से बाहर। तो उस व्यक्ति ने कुछ देर वेट किया, उसके बाद दरवाजे पर गया और उसने दरवाजा बंद कर दिया और उसमें अंदर से कुंडा लगा दिया। बाद में उसने कॉर्बेट को बताया कि साहब मैंने जरा सा भी आवाज नहीं सुनी, रोशनी के नाम पर वहां सिर्फ वो आग जल रही थी जिसके किनारे वो बैठे हुए थे। लेपर्ड कब आया, कब उसने उसके साथी को पकड़ा और कब वो उसे ले जाने लगा, इस सारी घटना के बीच में उसने कोई आवाज नहीं सुनी। उसने सिर्फ उस व्यक्ति को ले जाते हुए देखा। और तीसरी घटना थी, एक घर में एक महिला बीमार थी। उस घर के दो पार्टीशन थे, एक बाहर की तरफ था, एक अंदर की तरफ था। तो जो बीमार महिला थी अंदर की तरफ वाले पार्टीशन में सोई हुई थी। तो पड़ोस की दो महिलाएं उसका साथ देने के लिए आई थी रात को। तो दोनों बीमार महिला के एक एक तरफ सोई हुई थी। उसका हस्बैंड बाहर वाले पार्टीशन में बैठा था। जो एंट्रेंस का दरवाजा था वो बंद था, वहां एक छज्जा था जिसमें एक दरवाजा था जो हल्का खुला हुआ था और वहां पर एक पानी की वेसल रखी हुई थी भर के, जो उस महिला के पीने के लिए रखी हुई थी, और उसी के उससे कुछ दूर इस आदमी का बेड लगा हुआ था। रात को इस व्यक्ति को उस जो पानी का वेसल है उसके छज्जे में रखा हुआ था, उसके गिरने की आवाज सुनाई। उसके गिरने से इसकी नींद खुली तो उसने देखा एक लेपर्ड है जो उसकी पत्नी को खींच के ले जाने की कोशिश कर रहा है छज्जे से, जिसकी वजह से वेसल नीचे गिर गया। और उसी समय जो अंदर की दो महिलाएं थी उनकी भी नींद खुली। तो जब इन्होंने शोर मचाया तो लेपर्ड वहां से चला गया और बाद में इन्होंने देखा कि वो बीमार महिला के गले में लेपर्ड के दांतों के निशान बने हुए थे। और इन महिलाओं ने बाद में कॉर्बेट को बताया कि जो महिला बीमार थी वो शायद इतनी बीमार थी कि कुछ टाइम बाद मर ही जाती। फॉर्चुनेटली लेपर्ड ने उसको पकड़ा, किसी और को पकड़ते तो एक और मौत होती। ये तीसरी घटना थी। इसके अलावा एक और बड़ी दर्दनाक घटना थी। उस इलाके में दो गुजर घूम रहे थे जिनके पास पच्चीस तीस भैंसों का झुंड था। तो वो घूमते रहते थे और जहां भी जगह मिल जाए वहां रात को विश्राम कर लेते थे अपने भैंसों को इकट्ठा करके। तो इस दफा भी उन्होंने रास्ते के किनारे एक बड़ा सा खेत मिल गया था, वहां पर उन्होंने अपने भैंसों को इकट्ठा कर लिया और उन्हें बांध दिया और उसके पास में ही उन्होंने अपना बिस्तर बिछा लिया। ये गुजर दो भाई थे और साथ में एक बच्ची थी, लड़की जो दस बारह साल की थी, वो बड़े वाले भाई की बेटी थी। तो ये तीनों जने शाम को खाना पीना खा के सो गए और इनके जानवर भी सो गए, उनको भी इन्होंने चारा डाल दिया। रात को इन लोगों को इन भैंसों की घबराहट की आवाज सुनाई दी, अलार्म कॉल सुनाई दी। वो जिस तरह से उठ के जिस तरह की आवाज निकाल रहे थे उससे इनको पता लग गया कि इन्होंने कुछ खतरा देख लिया, इनके आसपास कोई खतरनाक जानवर आ गया जिसकी वजह से ये अशांत हो गए। लिहाजा ये दोनों भाई उठे और अपने भैंसों की तरफ चले गए और उनके पास जाके उनको शांत करने लगे। उसके बाद जब वो शांत हो गए तो ये वापस आए तो इन्होंने देखा वो जो बच्ची इनके साथ सोई थी वो गायब है।
और वहां पर देखा इन्होंने खून के निशान पड़े हुए। दूसरे दिन सुबह इन्होंने उस ब्लड ट्रेल को फॉलो करना शुरू किया तो इन्होंने पाया कि ब्लड ट्रेल जो जहां पर भैंस बंधे हुए हैं उसके किनारे से जाके दूसरी तरफ चले गए और वहां उन्होंने देखा कि उस बच्ची के बॉडी के कुछ रिमेन्स पड़े हुए। तो दोस्तों इस तरह की जब घटनाएं हो जाए जो सुनने में, देखने में या अपने आसपास घटित होने में सुपरनैचुरल टाइप की लगे, मामूली घटनाएं नहीं थी, तो इस तरह की घटनाएं बड़ी खौफनाक थी। तो कॉर्बेट कहते हैं कि इस तरह की अनगिनत घटनाएं थी। ये कुछ दो चार घटनाएं थी जिनको उन्होंने अपने बुक में दिया हुआ है, लेकिन वो कहते हैं कि ऐसी वो कितनी घटनाएं बता सकते हैं जिसकी वजह से वहां के लोगों में खौफ पैदा हो गया था। और खौफ एक ऐसी चीज होती है जो इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन होता है, और इस तरह की घटनाएं जब आसपास हों तो खौफ पैदा होना भी लाजमी है। और उस खौफ की वजह से कभी कभार आपको सामान्य चीज भी असामान्य दिखने लगती है, यानी कि इंसान का लॉजिक भी काम करना बंद कर देता है और इसी तरह की एनवायरनमेंट में इंसान अंधविश्वासी भी हो जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। जल्दी ही अगले पार्ट के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।